Namskar Dosto, swagat hai aap sabka aapke apne YouTube channel Exam Tablet में। दोस्तों, झारखंड में एएनएम और जीएनएम का जो फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग हुआ था, तो उसके बाद एडमिशन जितने भी कैंडिडेट्स ने लिया फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग के थ्रू, और फिर जितनी सीटें वैकेंट रह गई, तो यहाँ पे आपके सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए वैकेंट सीट मैट्रिक्स आपका निकल चुका है, जारी हो चुका है। और आप इसे इसके official website J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot in के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर देख सकते हैं। इसके जब आप ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करेंगे तो इसके होम पेज पे आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे आपको मिलेंगे provisional vacant seat matrix for second round of counselling, online counselling nursing A N M slash G N M entrance competitive examination two thousand twenty three. तो देखिए यहाँ पे आपको व्यू पे क्लिक करना है। देखिए फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग के बाद जितनी भी सीटें अभी वैकेंट रह गई हैं एडमिशन के बाद, तो ये यहाँ पे लिस्ट आपका जारी हुआ है। और यहाँ पे देखिए लिस्ट में आपको दिया गया है कि फर्स्ट राउंड का जो एडमिशन हुआ काउंसलिंग के थ्रू, तो यहाँ पे अभी भी कितनी सीटें यहाँ पे बाकी हैं। तो देखिए काउंसलिंग करने से पहले आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जिस कॉलेज को आप सेलेक्ट कर रहे हैं एडमिशन लेने के लिए सेकेंड राउंड काउंसलिंग में, जिस कॉलेज को आप सेलेक्ट कर रहे हैं, प्रेफरेंस में सेलेक्ट कर रहे हैं, उस कॉलेज में सीटें होनी बहुत ज़रूरी है। अगर आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी में कितनी सीटें हैं ये भी वहाँ पे आपको देखना ज़रूरी हो जाता है। तो आप सबसे पहले काउंसलिंग करने से पहले आप क्या करेंगे, आप इस लिस्ट को देखेंगे जो वैकेंट सीट मैट्रिक्स है सेकंड राउंड के लिए, तो आप इसको अच्छी तरीके से देख लेंगे कि जिस कॉलेज को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उस कॉलेज में आपकी कितनी सीटें हैं टोटल और आपके कैटेगरी की टोटल कितनी सीटें हैं, जिससे कि आपके सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। जहाँ पे वैकेंट सीटें ज़्यादा रहेंगी, आपके कैटेगरी में वैकेंट सीट ज़्यादा रहेगी, तो वहाँ पे आपको सेलेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो अभी हम लोग रांची के जो रिम्स हैं यहाँ पे देखते हैं कि जीएनएम में कितने यहाँ पे टोटल सीट आपके वैकेंट हैं। तो देखिए आपको यहाँ पे G N M school of nursing RIMS Ranchi में आपका जीएनएम में कितनी टोटल यहाँ पे सीटें अभी भी खाली हैं। तो देखिए अनरिजर्व्ड कैटेगरी में अनरिजर्व्ड कैटेगरी में यानी जो जनरल कैंडिडेट हैं उनके लिए अभी भी यहाँ पे दस सीटें हैं खाली, वैकेंट हैं। और यहाँ पे बात करें देखिए एसटी कैंडिडेट्स के लिए, तो इनके लिए अभी भी चार सीटें हैं।
और एस सी के लिए कोई भी सीट अभी अब खाली नहीं है। और उसके बाद देखिए बी सी वन कैटेगरी की बात करें तो बी सी वन में आपका कितना है, दो सीट यहाँ पे अभी भी खाली है। और उसके बाद बी सी टू की बात करें तो यहाँ पे भी आपके दो सीट अभी खाली हैं। और ई डब्ल्यू एस में दो सीट अभी भी वैकेंट है आपके रिम्स रांची में, जो G N M school of nursing है रिम्स रांची का। तो यहाँ पे टोटल जो आपका देखिए वैकेंट सीट है ये टोटल ट्वेंटी है, मतलब बीस सीटें अभी भी यहाँ पे क्या है, वैकेंट है। और देखिए ए एन एम जो ट्रेनिंग सेंटर है आपका रांची का, जो सदर हॉस्पिटल रांची का, तो यहाँ पे देखिए आपके कितनी सीटें यहाँ पे वैकेंट हैं, तो टोटल अभी यहाँ पे बारह सीटें वैकेंट हैं, जिसमें कि अनरिजर्व्ड कैटेगरी से चार सीटें आपकी यहाँ पे खाली हैं। और यहाँ पे बात करें एस टी के लिए तो दो सीटें खाली हैं, एस सी के लिए एक सीट खाली है, बी सी वन कैटेगरी में आपकी एक सीट खाली है और बी सी टू कैटेगरी में एक सीट यहाँ पे खाली है। और देखिए ई डब्ल्यू एस में यहाँ पे तीन सीट अभी भी खाली हैं। तो आप जब काउंसलिंग करेंगे सेकेंड राउंड का, जब उसमें चॉइस फिलिंग करेंगे, अपना प्रेफरेंस सेलेक्ट करेंगे, तो आप ये ज़रूर देख लें कि जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, जिस नर्सिंग ट्रेनिंग सेंटर में या फिर स्कूल में आप अपना एडमिशन लेना चाहते हैं, वहाँ पे वैकेंट सीट कितनी है और आपकी कैटेगरी में कितनी वैकेंट सीट है, तभी आप उसको प्रेफरेंस में सेलेक्ट कीजिए। और यहाँ पे देखिए अगर बात करें कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग में कौन-कौन से कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आपके चार अक्टूबर को आए थे वहाँ पे पूरी डिटेल्स में आपको बता दी गई थी कि कौन-कौन से कैंडिडेट यहाँ पे भाग ले सकते हैं। और इस पे मैंने एक डिटेल्ड वीडियो भी मैंने बना दिया था, तो आप उसे भी देख सकते हैं। देखिए जहाँ तक बात रही कि अदर स्टेट के कैंडिडेट्स के बारे में, तो अदर स्टेट के कैंडिडेट के बारे में यहाँ पे यही लिखा गया है कि झारखंड राज्य के स्थानीय निवासियों के सभी सुपात्र अभ्यर्थियों के नामांकन के पश्चात सीटें रिक्त रहने की स्थिति में ही अन्य सुपात्र अभ्यर्थियों को तृतीय चक्र ऑनलाइन साक्षात्कार में सीट आवंटित किया जाएगा। मतलब देखिए अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए यही मैं बोलूँगा कि आप लोग थर्ड राउंड का काउंसलिंग में अगर पार्टिसिपेट करते हैं तो आप लोगों के सीट मिलने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं थर्ड राउंड के काउंसलिंग में, क्योंकि जो सेकेंड राउंड का काउंसलिंग होगा यहाँ पे भी झारखंड के जो निवासी हैं उन्हीं को प्रेफरेंस दिया जाएगा और उसके बाद जो सीटें वैकेंट रह जाएंगी वहाँ पे आपको थर्ड राउंड पे जो काउंसलिंग होगा तो यहाँ पे आपको जो अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे सीट दिया जाएगा।
और आपका जो काउंसलिंग है, देखिए आपका चॉइस फिलिंग आज से स्टार्ट हो जाएगा छह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से और ये नौ अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक चलेगा। और फिर आपका जो प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर जारी होगा ये ग्यारह अक्टूबर को जारी होगा। और फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन जो कराना है, जिस इंस्टीट्यूट में आपको सीट अलॉट हुए हैं, ये आपको कराना पड़ेगा बारह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से लेकर सत्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक। देखिए यहाँ पे आपको फ़ी कितनी लगेगी, तो फ़ी जिस तरीके से पहले था वैसे ही आपका फ़ी है अभी भी सेकेंड राउंड में भी। तो यहाँ पे जो बॉयज़ हैं जो ई डब्ल्यू एस या फिर general category B C one या फिर बी सी टू से बिलोंग करते हैं, उनके लिए यहाँ पे फोर हंड्रेड रुपीज़ का फ़ी है। और जो कैंडिडेट यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट है सभी कैटेगरी के, तो यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट को कितनी फ़ी लगेगी, मात्र दो सौ पचास रुपये यानी टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे इनको फ़ी लगेगी जो फीमेल हैं। और देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट राउंड में जो कैंडिडेट यहाँ पे एडमिशन ले चुके हैं, वे अगर अपना संस्थान परिवर्तन कराना चाहते हैं तो वे भी यहाँ पे साक्षात्कार में भाग ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ ये भी लिखा हुआ है कि देखिए जो प्रथम साक्षात्कार से नामांकित हैं, मतलब फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग से जिनका एडमिशन हो चुका है, तो यहाँ पे देखिए रिक्त बचे सीटों पर संस्थान परिवर्तन कराना चाहते हैं। अगर मान लीजिए आप फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के माध्यम से आपने एडमिशन ले लिया है, लेकिन आप चाहते हैं कि अब आप अपना इंस्टीट्यूट चेंज कराना चाहते हैं, तो वे इस तो वे भी इस साक्षात्कार में शामिल हो सकते हैं। मतलब आप भी इस काउंसलिंग में शामिल हो सकते हैं। और यहाँ पे देखिए यदि द्वितीय एवं तृतीय चक्र ऑनलाइन साक्षात्कार में उन्हें सीट पुनर्आवंटित होता है तो उन्हें नए आवंटित संस्थान में नामांकन लेना अनिवार्य होगा, क्योंकि उनके पूर्व का नामांकन स्वतः रद्द हो जाएगा। मतलब अगर आपको सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड में आपको सीट अलॉट हो जाती हैं तो आपने जो फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग के माध्यम से जो नामांकन लिया था वह स्वतः रद्द हो जाएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग के माध्यम से जो बच्चे यहाँ पे एडमिशन करा चुके हैं, जो कैंडिडेट एडमिशन करा करा चुके हैं, वे भी यहाँ पे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और देखिए सेकेंड राउंड का काउंसलिंग में भी यहाँ पे आपको पार्टिसिपेट करने के लिए और थर्ड राउंड में भी पार्टिसिपेट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उत्तीर्ण हों। मतलब झारखंड में जो नर्सिंग प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा हुआ दो हज़ार तेईस में ए एन एम और जी एन एम का, उसमें आपको पास होना ज़रूरी है, तभी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और तभी आपका एडमिशन हो पाएगा किसी सरकारी संस्थान में या फिर गैर सरकारी यानी प्राइवेट कॉलेज के पचास परसेंट ओपन सीट में, तभी आपका एडमिशन हो पाएगा।
जब आप पास होंगे और तभी आप यहाँ पे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। दोस्तों दो हज़ार चौबीस के झारखंड में एएनएम और जीएनएम के एंट्रेंस एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के लिए अगर आप हमारे ऑनलाइन पेड कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रिपरेशन स्ट्रेटजी से वीडियोस मिलेंगे कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है दो हज़ार चौबीस के लिए। चैप्टर कॉन्सेप्ट पे आपको वीडियोस मिलेंगी, हर एक चैप्टर को आपको डिटेल्स में समझाया जाएगा। फिर आपको चैप्टर एम सी क्यू पर भी वीडियोस मिलेंगी और फिर जो आपको चैप्टर पढ़ाया जाएगा वीडियो के ज़रिए, प्री रिकॉर्डेड वीडियो के ज़रिए, तो उसका आपको पी डी एफ नोट्स भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको वीकली टेस्ट होंगे, मतलब सप्ताह में फाइव डेज़ का क्लास होगा और वन डे आप रिवीजन करेंगे खुद से और संडे को क्या होगा, यहाँ पे आपको टेस्ट होगा। फिर उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दो हज़ार बाईस और तेईस के आपको पी डी एफ में मिल जाएंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एनालिसिस पर भी आपको वीडियोस मिलेंगे। मतलब जो आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं परीक्षा में, एग्ज़ाम में, वो आपको कहाँ से पूछे गए हैं, इस पर भी डिटेल्स में आपको वीडियोस यहाँ पे मिलेगी। तो देखिए अगर आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है double nine double five double eight one six four nine, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो प्रिपरेशन का कोर्स फी है ये आपका सिर्फ only four hundred ninety nine rupees है, चार सौ निन्यानवे रुपीज़ है। और जो कि आपको यहाँ पे स्टडी मटेरियल्स यानी जो वीडियोस, पी डी एफ और जो आपको एम सी क्यू मिलेंगे, ये सारे के सारे आपको जो वीकली टेस्ट होंगे ये सब कब तक आपको मिलेगा, जब तक दो हज़ार चौबीस का एंट्रेंस एग्ज़ाम का एंट्रेंस एग्ज़ाम आपका हो नहीं जाता है तब तक आपको रेगुलरली यहाँ पे वीडियोस, पी डी एफ और फिर एम सी क्यू और आपके टेस्ट होते रहेंगे। तो देखिए अभी आपके पास कितना टाइम है, क्लास स्टार्ट हो चुका है दो अक्टूबर दो हज़ार तेईस से और आपके पास देखिए प्रिपरेशन के लिए कितना टाइम है। तो देखिए आपके जो एग्ज़ाम होंगे ये जुलाई और अगस्त में होने के चांसेस है दो हज़ार चौबीस में। तो आपके पास देखिए अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, जून तक आपके पास यहाँ पे प्रिपरेशन का टाइम है, यानी पूरे नाइन मंथ आपके पास हैं। और इस नाइन मंथ का प्रिपरेशन आप सिर्फ और सिर्फ four hundred ninety nine rupees में कर सकते हैं। अगर मंथली इसको आप निकालिएगा तो सिर्फ fifty five point four five rupees में आपको यहाँ पे प्रिपरेशन हो रहा है मंथली के हिसाब से अगर जोड़े तो। तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही बार पेड करना है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ और आपको यहाँ पे जब तक आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं हो जाते तब तक आपको स्टडी मटेरियल्स आपको मिलते रहेंगे।
तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को Like करें, शेयर करें और अगर आप हमारे इस चैनल में नए व्यूअर हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके हमसे बात कर सकते हैं।